सो गाइस, windows 11 को लेकर जितने भी प्रॉब्लम्स आप लोगों को हो रहे थे, चाहे वो इंस्टॉलेशन को लेकर, चाहे वो किसी भी तरीके का हार्डवेयर सपोर्ट को लेकर, चाहे वो डेवलपर मोड में आप थे और उसको अपग्रेड करने को लेकर, या बीटा वर्जन में थे उसको अपग्रेड करने को लेकर, टोटल windows 11 का 69 क्वेश्चन हमारे पास आया हुआ है। 70 क्वेश्चन टोटल समझ लें। और इन 70 क्वेश्चन में आप लोगों ने बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस पूछा। डेफिनेटली आप भी अगर windows 11 पर जाना चाहते हैं या ऑलरेडी हैं तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं और पूरा का पूरा एक एक्सप्लोर करके ये वीडियो आप लोगों को दिया जा रहा है, तो डेफिनेटली लास्ट तक देखेंगे और कंप्लीट एक एक डाउट्स को मैं यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। windows 11 से रिलेटेड कोई भी आपको अगर प्रॉब्लम हो रही है किसी भी तरीके का, तो शायद इस वीडियो को लास्ट तक देखें तो कहीं ना कहीं आपका भी आंसर आपके पास होगा और आप अपनी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे जो आपने अभी तक नहीं किया या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। सो डेफिनेटली चलिए हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। लास्ट वीडियो मैंने आपको, आप लोगों को windows 11 से डाला था, जो कि ऑफिशियल, जो फिफ्थ अक्टूबर को रिलीज हुआ था। काफी डिटेल्स में मैंने उसका पूरा रिव्यू करके वीडियो डाला था, कैसे डाउनलोड ये सब करना है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। कंप्लीट windows 11 की प्लेलिस्ट है, आप वहां पे 12-15 वीडियो पूरा देखेंगे, पूरी सीरीज अगर windows 11 पर काम करना चाहते हैं तो। हर एक स्टेप मैंने बताया, चाहे वो फिजिकल इंस्टॉलेशन हो, चाहे वो किसी वीएमवेयर पर इंस्टॉलेशन हो, हर टॉपिक को। तो बिना लेट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये आया कि what is basis minimum system requirement for Windows 11 upgrade. Upgrade अगर करना है तो एटलीस्ट आपके पास सेवेंथ जनरेशन से ऊपर के प्रोसेसर्स होने चाहिए, क्योंकि ये प्रैक्टिकली बातें मैं कर रहा हूं, पूरा एक्सप्लोर करके ये चीजें बना रहा हूं। आई थ्री सेवेंथ जनरेशन को इनकम्पेटेबल बता दिया गया है और ऐसा मैं अपने सिस्टम पर भी किया था, तो ये सारी चीजें, बट उसके लिए जुगाड़ लगाकर इंस्टॉल करना पड़ा। वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया how to install Windows 11 का, आप देख लेना प्रॉपर तरीके से, उसमें आप सीख जाएंगे। इनकम्पेटेबल है तो भी, बट पूरी वीडियो देखो, उसके बाद क्या प्रॉब्लम्स होती है वो चीज यहाँ पे आपको सॉल्व करके दी जाएगी। तो मिनिमम हार्डवेयर रिक्वायरमेंट की अगर बात करें तो आपका मिनिमम 1 गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर होना चाहिए, एटलीस्ट 2 कोर होना चाहिए और वो 64 बिट कंपेटेबल होना चाहिए, यूईएफआई सपोर्ट करना चाहिए और साथ में 4 जीबी मिनिमम रैम होना चाहिए। 64 जीबी का फ्री स्पेस होना चाहिए आपके हार्ड डिस्क में, जिस पार्टीशन के अंदर, जिस वॉल्यूम के अंदर आप अपने windows 11 को इंस्टॉल करना चाहते हो। प्लस 720 पिक्सल का रेजोल्यूशन सपोर्ट करना चाहिए जो आपका डिस्प्ले होगा। प्लस वहां पर आपका टीपीएम सपोर्ट होना चाहिए और यूईएफआई वगैरह मैंने आप लोगों को बता ही दिया। तो ये सारी चीजें अगर रहेंगी तभी आप प्रॉपर तरीके से windows 11 को अपने कंप्यूटर सिस्टम पर इंस्टॉल कर पाएंगे। ग्राफिक्स वगैरह का काफी ज्यादा इसमें डिमांड है, तो ग्राफिक्स और ये सब चीजें होनी चाहिए। टीपीएम 2.0 का सपोर्ट होना चाहिए। तो ये रहा, ओके। एंड दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, legacy mode and without TPM official ISO नहीं, मतलब अभी ऑफिशियल ISO क्लीन अगर इंस्टॉल किया जाए तो क्या प्रॉब्लम होगी और ये सारी चीजें। तो मैंने अपने कंप्यूटर सिस्टम पर इनकम्पेटेबल होने के बाद ये चीज मैंने किया और डेफिनेटली वहां पे इशू भी हुआ। और इशू क्या-क्या होता है, अभी बहुत सारे क्वेश्चंस मैं पढ़ लेता हूं एंड then last में आपको रिव्यू दे दूंगा कि क्या फील हो रहा है। और ऐसा नहीं है कि सिस्टम चलेगा नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं, बिल्कुल अच्छा चल रहा है, बट प्रॉब्लम्स जो है ना, एक डेप्थ या यूजर की बात करें तो वहां पे फील होता है, बट अगर आप नॉर्मल यूजर हैं तो कोई इशू नहीं होगा। सो legacy अगर मोड में आप विंडोज को इंस्टॉल करना चाहेंगे तो नॉट पॉसिबल windows 11 आप इंस्टॉल कर पाओ, क्योंकि ओल्डर वर्जन के लिए लेगेसी सपोर्ट था, न्यूअर के लिए लेगेसी सपोर्ट नहीं है। तो ये आपका UEFI सपोर्ट होना चाहिए और सिक्योर बूट आपका वर्क करना चाहिए। दूसरी चीज भाई, ये कैसा है, यानी कि फास्ट है या स्लो है। अगर हम windows 11 को अपने कंप्यूटर पर, अगर हमारा कंप्यूटर जो कि आई थ्री भी है, अगर एट्थ जनरेशन है, पुराना वर्जन है, एट्थ जनरेशन है, नाइन्थ जनरेशन है, जो भी है, तो क्या वो प्रॉपर काम करेगा? अगर आई थ्री एट जनरेशन है तो डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं स्पीड को लेकर स्लो फील करेंगे। बट अगर आप अपने सिस्टम पर रैम को बढ़िया सा एट जी बी या उससे ज़्यादा ट्वेल्व या सिक्सटीन जी बी अपग्रेड कर लेते हैं हज़ार दो हज़ार रुपये लगा के, तो डेफिनेटली आप अच्छा स्पीड यूज़ करेंगे। लेकिन एस एस डी पर आप इंस्टॉल करेंगे तो, क्योंकि अगर हार्ड डिस्क पर आपने डाल दिया तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ये स्लो कर देता है आई थ्री सेवेंथ या एट जनरेशन होने के बाद भी। तो एस एस डी वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं अगर आप, और तब ये कहीं प्रॉपर स्पीड देगा, काफ़ी क्विक बूट होता है और प्रॉपर काम करता है। लेकिन अगर आप हार्ड डिस्क नॉर्मल इस्तेमाल कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी और आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे प्रॉपर तरीके से, बहुत टाइम लगता है बूट और इन सारी चीज़ों में। ओके, और सो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे इंस्टॉलेशन वीडियो कब आ रही है सर? अच्छा, इंस्टॉलेशन वीडियो मैंने दे दिया है windows 11 का, डेफिनेटली आप देखो। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी लोगों को windows 11 का चाहे VMware पर हो या पेन ड्राइव में बूटेबल बनाकर अपने लैपटॉप पर डायरेक्ट या डेस्कटॉप पर कैसे करना है, बायोस की क्या क्या सेटिंग्स है वो सब दिया हुआ है। कंप्लीट windows 11 FAQ ये मैं दे रहा हूं आप लोगों को, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। भाई TPM इनेबल नहीं है तो ISO से इंस्टॉल होगा, इनकम्पेटेबल बता देगा, और उसको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं बाईपास करने के, but I never recommend you कि आप ऐसा करें, क्योंकि ये हार्डवेयर लेवल पर एक बाईपास सिस्टम हो जाता है and it may be damage your PC. तो ये सब चीज़ें अगर आप रिस्क ले सकते हैं या तो जरूर इसको कर सकते हैं। तो तरीका आप गूगल करेंगे तो डेफिनेटली मिल जाएगा। Okay, first from making Windows 11 release video. हाँ, सबसे पहले मैंने नाइट में ही इसको बना दिया था और तीन चार बजे, तीन बजे के आसपास ही अपलोड कर दिया था, जैसे ही मुझे windows 11 मिला था। काफ़ी अच्छा व्यू भी आया था आप लोगों का, काफ़ी अच्छा प्यार सपोर्ट मिला था। मेरा राइजन 5550 है और विंडोज़ में हो रहा है अपडेट। तो डेफिनेटली अगर जिनका जिनका सपोर्ट आ गया हो रहा है, जेन्युइन ऑपरेटिंग सिस्टम आप इस्तेमाल करते हो, आप कर लो, क्योंकि वो एक ऑफिशियली माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से कंप्लीट हार्डवेयर चेक करके वो दिया जा रहा है, आपको कोई इशू नहीं होगा। अगर फिर भी लैग करता है तो आप सिंपल एक काम करो, एसएसडी अपने कंप्यूटर सिस्टम पर इस्तेमाल करो सभी लोग। मैं एक उस पर डेडिकेटेड वीडियो शूट कर रहा हूँ एसएसडी के कंप्लीट कंपैरिजन को लेकर विथ नॉर्मल हार्ड डिस्क, और अपने कंप्यूटर लैपटॉप पर या कैसे आप कनेक्ट करोगे एसएसडी कौन सी बाई करनी चाहिए, पूरी एक वीडियो आएगी डेडिकेटेड। बीटा वर्जन कैसे अपग्रेड करें, देखो बीटा वर्जन या डेवलपर मोड में हो तो मैं रिकमेंड करूंगा कि वहां से हटा दो आप, क्योंकि अपने लैपटॉप को बीटा और डेवलपर मोड में प्रॉपर आप यूज नहीं कर पाएंगे, स्पेस काफी ज्यादा कंज्यूम करेगा, करेगा ओल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम का जो डेटा है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप सबसे पहले अपने कंप्यूटर सिस्टम पर क्लीन इंस्टॉल करें windows 11 का, और फिर उसकी स्पीड देखें, काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। बाकी अगर बीटा वर्जन में ही अपग्रेड और ये सब चीजें करना है तो अपग्रेड में जाइए, अपडेट सिस्टम के अंदर डेफिनेटली आप कर पाएंगे। Okay sir, my PC is HP Pro 3330 and it is supported Windows 10 और not. Windows 10 को सपोर्ट करता है नहीं? अब देखो ये मॉडल नंबर क्या है क्या नहीं है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोसेसर चेक करने के लिए या हार्डवेयर कंपेटेबल है नहीं, आपका प्रोसेसर जो भी पर्टिकुलर मॉडल है ये सब चीज़ें काम कर रही है कि नहीं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा माइक्रोसॉफ्ट का, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो सपोर्टिव प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। ऑलरेडी मैंने इस पे वीडियो बनाया हुआ है, मैं उसका भी लिंक डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो जितने लोग इंस्टॉलेशन को लेकर, हार्डवेयर सपोर्ट को लेकर, या प्रोसेसर काम नहीं कर रहा है, या फिजिकल इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम हो रही है, बूटेबल कैसे बनाते हैं, बिल्कुल बिगनर हैं, तो उनके लिए मैंने प्रॉपर वीडियो इसमें दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डिटेल, आप देख लेंगे। प्लस यहाँ पे क्वेरी क्वेश्चंस आप लोगों ने जो किया था उस पर बातें कर लेते हैं और ये सारी चीज़ें। ओके, बहुत सारे लोगों ने नाइस वीडियो थैंक यू ये सब चीज़ें किया, तो वो क्वेश्चन मैं लीव आउट कर रहा हूँ, बट उनको भी बहुत सारा प्यार, थैंक यू सो मच, ये सब चीज़ें कि इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है और ये सब चीज़ें। ओरिजिनल लाइसेंस वाला है क्या? ओरिजिनल लाइसेंस वाला है क्या? आ, समझा नहीं मैं, बट जो भी मैं मुझे लगा कि ये ओरिजिनल होगा या नहीं, ऐसा शायद पूछना चाहते हैं। तो अगर आपका लैपटॉप पहले से जेन्युइन ऑपरेटिंग सिस्टम पर है, चाहे वो विंडोज़ 7 को लेकर हो, सॉरी 8 10 को लेकर हो, या ओल्डर वर्जन पर भी हो गया था, मैंने इस पर वीडियो बनाया हुआ, मैंने 7 पर एक्टिवेट कर दिया था विंडोज़ मतलब 11 को विंडोज़ 7 की की से काम कर रहा है, आप भी कर सकते हो। सेम वर्जन का इंस्टॉल करो, अगर 7 होम प्रो है, होम बेसिक है तो होम बेसिक डालो 11 का, प्रो है तो प्रो डालो, एक्टिवेट हो जाएगा, तो कर रहा है काम। और जेन्युइन अगर पहले से है तो डेफिनेटली अपग्रेड भी जेन्युइन का ही होगा।
भाई साइज कितना है? 5.12 जीबी का मैंने डाउनलोड करके दिखाया था कि कैसे कैसे फर्स्ट डे जब मैं वो कर रहा था तो 5.2 जीबी, वन टू जीबी आप बोल सकते हो, साढ़े पाँच जीबी टोटल आपका लग जाएगा। सर राइजन 5 प्रोसेसर में आएगा ऑफिशियल अपडेट। अब देखो प्रोसेसर कौन सा सपोर्ट कर रहा है कौन सा नहीं, मैं लिंक डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जरूर चेक करना। लाइसेंस लॉस तो नहीं होगा? डेफिनेटली लॉस नहीं होगा। अगर आपका सपोर्ट नहीं करेगा, पूरा क्लीन आपने कर दिया, फॉर्मेट कर दिया, और आपकी अगर की जो भी मतलब आपका जो विंडोज है जो की है और वो पहले से लाइसेंस है टेन वगैरह से, टेन के किसी भी वर्जन से, तो डेफिनेटली दोबारा भी हो जाएगा, कोई इशू नहीं। क्योंकि ये प्रैक्टिकली मैंने किया, इलेवन पे मैंने दो, दो दिन यूज़ किया, उसके बाद फिर मैंने अभी देखो टेन पे कर दिया है, क्योंकि टेन के अंदर जो ऑप्टिमाइजेशन मिलता है ना वो windows 11 के अंदर नहीं मिलता। इसका मैं एक कंपेयर टेन और इलेवन का कंपेयर वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अरे भाई एक बग है इसमें, windows 11 डाला फिर कोई सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल किया तो वाईफाई इंटर, इंटरनेट बढ़ हो गया, क्या करें भाई, please help. Okay, WiFi internet बंद हो गया शायद, ऐसा कुछ। तो जब नया कोई भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हो सॉफ्टवेयर वगैरह को लेकर, तो वाईफाई आपका बंद हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो आपका सॉफ्टवेयर होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि जो भी नया सॉफ्टवेयर आप अपने लैपटॉप पर इंस्टॉल करते हो तो पुराने को हटा देता है। तो आप वाईफाई का ड्राइवर अपडेट कर दो, चलेगा, कोई इशू नहीं होगा। हाँ, जब windows 11 का कुछ लोग पूछ रहे हैं कि अभी अपडेट नहीं आया, मेरा नाइन्थ जनरेशन का है, टेंथ है, इलेवेंथ जनरेशन का है, आई थ्री का तो भी नहीं आया, तो डोंट वरी, आपको अपडेट मिल जाएगा, शायद मिल भी चुका होगा। एंड्रॉयड सपोर्ट, एंड्रॉयड की एप्लीकेशंस अच्छी काम कर रही हैं, उसके अंदर जो एप्लीकेशन सपोर्ट है एंड्रॉयड का जो प्ले स्टोर के अंदर दिया गया है प्रॉपर तरीके से, वो काफ़ी अच्छा एप्लीकेशंस रिव्यू वगैरह देखने पे आपको लगा। मैंने ज़्यादा तो नहीं बट दो तीन एप्लीकेशंस जैसे कि इंस्टाग्राम का भी मैंने यूज करके देखा, व्हाट्सअप का उसके अंदर देखा था जो कि ऑलरेडी पहले से भी पुराने उसमें पड़ा था, बट उस प्रॉपर कंसोल नहीं था, बट ये अलग कर दिया गया है। और आपको एप्लीकेशन ऐसा नहीं है कि मतलब पहले से कुछ अलग मिल जाएगा और बिल्कुल मोबाइल की तरह खुलेगा, और ऐसा नहीं है, बट हाँ कहीं ना कहीं इसका एक स्पेशल कैटेगरी बना दिया गया है <clears throat> और उस स्पेशल कैटेगरी के अंदर आप देखोगे तो आपका जो भी एप्लीकेशन है मोबाइल के लिए कैटेगराइज करा गया है। और पहले कम एप्लीकेशंस थे बट अभी काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशंस उसके अंदर अवेलेबल हो गए हैं। 1.5 जीबी ही पर डे डेटा है, क्या करूं अब? तो आई थिंक आप आईडीएम वगैरह का 30 दिन का ट्रायल आता है, आप यूज़ कर सकते हो और आप दो दिन के अंदर इसको इंस्टॉल कर लेंगे आई थिंक. और अगर आप जियो वगैरह यूज करते हैं तो उसमें डेटा आता है, एड ऑन डेटा, तो कोई नहीं, एक बार तीस चालीस रुपए का डेटा खरीदेंगे, तीस चार, तीन चार जीबी पाँच जीबी मिल जाता है, आसानी से आप कर सकते हैं। ये सोल्यूशन है। <coughs> ओके, इस पे 20 कमेंट रिप्लाई आया, you can buy data booster, definitely यही मैं भी बता रहा था, फाइव जीबी का डेटा बूस्टर ले लें। तो सभी लोगों ने पहले से इतना पैसा नहीं है, I am a student.
प्रेजेंट पेरेंट से मांग नहीं सकता, कोई नहीं, अभी विंडोज़ 10 से ही काम चला लूँगा। हाँ, ये एक अच्छी बात है कि अगर आपके पास वो चीज़ नहीं अवेलेबल हो पा रही है और ये सारी चीज़ें हैं तो ये, और मैं ये सब चीज़ें जब देखता हूँ तो कोई मतलब अच्छा तो नहीं लगता, बट हाँ कहीं ना कहीं ये लगता है कि जितना सपोर्ट हमारी तरफ से दिया जा सकता है वो ज़रूर दें, और हर एक तक सपोर्ट भी नहीं पहुंचाया जा सकता, कुछ ऐसे सपोर्ट्स होते हैं। अगर टेक्निकली कोई प्रॉब्लम सोल्यूशन ये सब होता तो डेफिनेटली किया जा सकता है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आप बाद में कर लेना या किसी फ्रेंड से आप दो चार दिन बाद ही देखना तो मिल जाएगा, अपने कॉलेज या स्कूल स्टूडेंट से, सभी के पास ब्रॉडबैंड होता है, आप ले सकते हैं, दोबारा क्लीन इंस्टॉल करिएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, विंडोज 7 वाले कर सकते हैं क्या? हाँ, विंडोज 7 वाले, अगर विंडोज 7 का होम है आपके पास या प्रो है तो windows 11 का क्लीन इंस्टॉल करके होम या प्रो डालो और अपनी विंडोज 7 की की से एक्टिवेट कर दो, लाइसेंस नहीं जाएगा। और यही सारी चीज़ें थी। Windows 11 download site please GB में, हाँ 5.12 जीबी मैंने बता रखा है, डाउनलोड करके भी दिखाया था ये सारी चीज़ें। और एक मैं बात बता दूं आप लोगों को कि अगर आप इनकम्पेटेबल ऑपरेटिंग सिस्टम अगर दिखा रहा है आपका windows 11 का आपके आई थ्री सेवेंथ या सिक्स जनरेशन के लैपटॉप पर, तो आप उसमें अभी मत यूज करें। शायद कुछ समय के बाद, महीना दो महीना या कुछ टाइम लेकर माइक्रोसॉफ्ट उन सब लोगों के लिए कुछ ऑप्टिमाइजेशन दे, कुछ करे, बट अभी थोड़ा सा ना करें, क्योंकि मैंने किया था, एक्टिवेट तो हो जाता है, क्लीन इंस्टॉल करने पर हो जाता है, मैंने वीडियो बना दिया है उस पर देख लेना, डिस्क्रिप्शन में है कि फिजिकली कैसे इंस्टॉल करते हैं। एंड प्रॉब्लम ये होती है कि सबसे पहली बात उसके जो मतलब टास्क बार है ना नीचे जो पूरा का पूरा जिसपे आप आइकन देखते हो जो बीच में अभी देने लगा है, वो प्रॉपर तरीके से ओपन नहीं होता, वो हाइड हो जाते हैं कुछ आइकन्स। ये प्रॉब्लम्स वहां पे आई जो मतलब कि अनसपोर्टेड हार्डवेयर और ये सब चीजें थी। और दूसरा वहां पे प्रॉब्लम ये आया कि आप जब अपने प्रोजेक्टर को कनेक्ट करते हो या ड्यूअल स्क्रीन कनेक्ट करते हो तो जब विंडोज पी प्रेस करते हो तो एक बार पूरी स्क्रीन फ्लैश करती है और छोटी हो जाती है, मतलब वो कुछ समझ में नहीं आया। ये शायद हार्डवेयर इनकम्पेटेबल होने की वजह से ऐसा हुआ और ये चीजें। तीसरा पॉइंट मैं बता दूं कि अपडेट आपको मिलता रहेगा, बट अपडेट के बाद भी आपका वर्जन जो भी है 11 का वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज नहीं होता, स्टेबल नहीं होता है। और एप्लीकेशंस अगर आपने दो बार क्लिक कर दिया, एक बार नहीं खुलता है तो तुरंत वो हैंग करके छोड़ देगा, 10-5 सेकेंड के बाद वो प्रॉपर काम करेगा। दीज आर द प्रॉब्लम्स जो कि आप इनकम्पेटेबल के साथ यूज करेंगे तो होगा, और एक्टिवेशन में इनकम्पेटेबल का कोई इशू नहीं आता। ये सारी डिटेल्स होती हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई भी windows 11 को लेकर क्वेरी होती है तो पूछो। windows 11 की एक फुल सीरीज रिकॉर्ड करने के लिए मैं प्लान कर रहा हूं और उसके जो फैक्टर्स हैं इंटरनल डेप्थ में चीज़ें सिखाने के लिए मैं पूरा उसका टॉपिक प्रिपेयर कर रहा हूं। देखता हूं क्या-क्या चीज़ें उसके उसको और बेहतर बनाने के लिए करी जा सकती हैं, तो उसके अंदर मैं आपका अगर कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है तो ऐड करूंगा, तो कमेंट करके बताना। एंड इंस्टाग्राम पर भी मुझे मैसेज कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, या इन्फोटेक शेष पर आप फॉलो कर सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम होती है स्क्रीनशॉट वगैरह लेकर वहां भी टैग कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.